दोस्तों ताज महल के इश्यू को लेकर बहुत सारे भाई कमेंट बाक्स में सवाल कर रहे हैं कि भाई क्या सच में ताज महल का नाम तेजो महलाया कर दिया जाएगा क्या वहाँ पर पूजा की पर्मिशन दी जाएगी क्या है इसका exact पूरा प्रासेस और ये होने में कितने द कर रहे हो तो 5% हिंदू भाई भी इसमें इंट्रेस्टेड नहीं लग रहे है लेकिन अगर बीजेपी चाहे तो कभी भी वह अपने मुस्लिम नेताओं को ये आडरत दे सकती है कि आप तेजो महल्या के खिलाफ कोई भड़काव भाशन दे दो अगर बीजेपी ने ये हुक तो इसा ही कोई भड़काव भाशन बीजेपी ने अपने मुस्लिम नेताओं से दिलवा दिया तो एक साथ 100 करोड हिंदू भाई भड़क जाएंगे अब तक तो सिर्फ 5% हिंदू भाई ही तेजो महल्या की मान कर रहे हैं तो अगर किसी मुस्लिम नेता ने अगर भड़काव भाशन दे दिया तो एक साथ 100 करोड हिंदू भाई भड़क जाएंगे और वो सीधे सीधे ये मांग करने लगेंगे कि मोदी जी अगर आप चाहे तो 200 रुपिय भी पेट्रोल कर लो लेकिन इन मुस्लिम नेताओं को सबक सिखाने के लिए आपको तेजो महलाया नाम बदलना ही पड़ेगा ये मांग करेंगे पूरे 100 करोड हिंदू भाई देश के तो अब पूरी तरह से ये बीजेपी के हाथ में है कि क्या वो अपने मुस्लिम नेताओं को भड़काव भाशन देने का आडर देगी या नहीं लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लगता कि बीजेपी भी इसमें इंट्रेस्टेड है क्योंकि आलरी ताज महल से काफी रिवेन्यू बीजेपी को मिल रहा है तो अगर उन्होंने भड़काव भाशन दिलवा भी दिया तो अगर पेट्रोल दोसो भी हो गया मान लीजिए तो ए कैने लगता कि बीजेपी से करने वाली है तो फिल Αल बीजेपी मसजित के लिए अपने मुस्रीम नीताओं सी फेक आटिंग लटने में भी जी तो फिलहाल इसी फेक वो election निकाल लेंगे, मुझे ने लगता कि वो ताज महल के लिए अपना time waste करने वाले हैं, क्योंकि इसमें कोई फाइदा नहीं है, एक तरफ से revenue आएगी, एक तरफ से जाएगी, तो revenue का तो BJP को कोई फाइदा नहीं है, लेकिन ग्यान व्यापी मस्जिद से तो कोई revenue नहीं मि करना पड़ेगा, ताज महल के लिए, इस issue के लिए मुझे लगता है, जो लोग इसमें interested है, उनको अभी कई साल इंतिजार करना पड़ेगा, अगर इसमें कुछ भी वो बदलाव देखना चाहते हैं, तो फिलहाल तो इस चीज में कोई भी possibility change होने की नहीं लग रही, thank you so much guys. करतो हैं.